इंदौर के देवी अहिल्या एयरपोर्ट के पास सिर्फ 200 मीटर की दूरी पर मेट्रो स्टेशन बनेगा। सांसद शंकर लालवानी ने एयरपोर्ट का दौरा कर एयरपोर्ट और मेट्रो के बीच सहमति बनवाई, जिसके बाद एयरपोर्ट के पास बनने वाले मेट्रो स्टेशन की जगह तय की गई है। दरअसल इंदौर मेट्रो एवं एयरपोर्ट के बीच ये मामला काफी समय से अटका हुआ था और अब एयरपोर्ट पर मेट्रो स्टेशन का काम शुरू होने का रास्ता खुल गया है। सांसद ने मंगलवार को एयरपोर्ट पर विभिन्न अधिकारियों के साथ बैठक की और इस मसले को सुलझा लिया गया। वहीं सांसद लालवानी ने कहा कि एयरपोर्ट, इंदौर मेट्रो एवं प्रशासन के बीच मेट्रो स्टेशन को लेकर कुछ दिक्कतें थीं और सभी विभागों के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ चर्चा कर इस मामले को सुलझा लिया है। अब जल्द ही एयरपोर्ट के पास मेट्रो स्टेशन का काम शुरू होगा।
तरह से पास
देखिए, मेट्रो का जो काम चल रहा है और उसको एयरपोर्ट से जोड़ने के लिए एयरपोर्ट के पास में स्टेशन बनना प्रस्तावित है और उस स्टेशन जो प्रस्तावित है उसको लेकर स्थान तय होने का एक मामला था। अब स्थान तय हो गया है। ये लगभग हमारा जो एयरपोर्ट है उससे 200 मीटर की दूरी पे लगभग मेट्रो स्टेशन बनेगा। मेट्रो स्टेशन से एक इशू आ रहा था जो मेट्रो और एयरपोर्ट को स्थान तय करना था कि जो मेट्रो से जो कनेक्टिविटी है एयरपोर्ट की वो किस प्रकार से हो, तो उसको लेकर कल सभी मेट्रो के अधिकारी थे, एयरपोर्ट के अधिकारी, सबने बैठ के फिर हमने सबने निर्णय लिया कि कम से कम दूरी पे मेट्रो स्टेशन बने और इसके साथ साथ उसकी कनेक्टिविटी के लिए अंडरग्राउंड टनल के रूप में एक पैसेज बनेगा और ये पैसेज में भी एक्सीलेटर लगेगा ताकि लोगों को पैदल नहीं चलना पड़े और तीन मिनट में वो एयरपोर्ट से मेट्रो तक पहुंच जाएंगे सामान लेके।
बरोबर।
और ये अंडरग्राउंड जो एक्सीलेटर एक्सीलेटर के माध्यम से वो जो हमारा डिपार्चर गेट है और जो अराइवल गेट है उसके बीच में वो खुलेगा ताकि दोनों को बहुत कम दूरी पे मेट्रो की कनेक्टिविटी मिल जाएगी। सभी अधिकारियों ने बैठ के निर्णय लिया। अब उसमें आगे की कार्रवाई मेट्रो करेगा और एयरपोर्ट ने भी सहमति दी है।
सर कितने लंबे से ये दिक्कत आ रही थी और कितने समय बाद?
देखिए, दिक्कत नहीं थी, ये कुछ इशू थे एयरपोर्ट वालों की अपनी बात थी उसको एक्सपांशन को लेके और मेट्रो वालों का हमने उनकी अपना एक एंगल था।
बहुत
हमने ये कहा है कि लोगों को सुविधा कहाँ मिलेगी। हमारा जो मेन उद्देश्य है कि लोगों को बेहतर सुविधा कहाँ मिल सकती है, क्योंकि जितना पास में एयरपोर्ट को जोड़ेंगे मेट्रो से तो उतना पैसेंजर के लिए अच्छा होगा। और अंततः वही निर्णय हुआ कि पैसेंजर की सुविधा के लिए जो बेस्ट ऑप्शन था वो हमने करा।
कब तक चालू होगा?
देखिए, उसकी प्रक्रिया है, वो प्रक्रिया प्रारंभ हो गई, अब स्थान तय होना था वो कल हो गया।
इंदौर से नीरज बोरासी की रिपोर्ट।